भारतीय फिल्म अभिनेत्री preity zinta का जन्म 31 जनवरी 1975 को शिमला, हिमाचल प्रदेश, भारत में हुआ था। वर्तमान में ये 45 साल की हैं। यह एक बेहतरीन एक्ट्रेस, प्रोड्यूसर और राइटर भी हैं। कमाई के मामले में काफ़ी आगे हैं। इनकी कुल संपत्ति 135 मिलियन यूएसडी है। इसको अगर भारतीय रुपये में गिना जाए तो आठ अरब सत्तर करोड़ रुपए। प्रीति सबसे अमीर हीरोइन में से एक है। इन्होंने अपने करियर में काफ़ी सूझबूझ से काम किया और अपने पैसों की सही जगह पर इन्वेस्ट करके आज यह इस मुकाम तक पहुंची है। Preity Zinta IPL team Kings XI Punjab की मालकिन भी हैं। इनकी टीम ने आईपीएल का फाइनल मैच भी जीता है। बताया जाता है कि आईपीएल में टीम खरीदने के लिए प्रीति ने पानी की तरह पैसा बहाया था, जिसका अच्छा रिजल्ट उनको मिला। प्रीति कई तरह की रियल स्टेट कंपनी में भी पैसा लगाई है। काफ़ी बिजनेस चलाती है प्रीति, तभी आज दुनिया में इन्होंने इतनी कम उम्र में इतना नाम और पैसा कमाया है। preity zinta की प्रारंभिक शिक्षा convent convent of Jesus and Mary boarding school Shimla, the Lovers school Sanawar Solan Himachal में हुई थी। बाद में इन्होंने एस टी बेटास कॉलेज शिमला से ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट की पढ़ाई भी की है। preity zinta को यूनिवर्सिटी ऑफ ईस्ट लंदन से अक्टूबर 2010 में ऑनरी डॉक्टरेट डिग्री भी प्राप्त हुई है। गुरुदत्त, संजय दत्त, आमिर खान और शाहरुख खान preity zinta के पसंदीदा एक्टर हैं। preity zinta ने अपने करियर की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में फिल्म दिल से की थी। उसके बाद प्रीति ने वीर ज़ारा, क्या कहना, सलाम नमस्ते और कल हो ना हो जैसी फिल्मों में ज़बरदस्त अभिनय किया। फिल्मों में अच्छी नाम और शोहरत पाने के बाद preity zinta के बिजनेस की दुनिया में आने का फैसला किया। यह सबसे यंग आईपीएल टीम मालिक भी है। ये एक फिल्म को करने के लिए preity zinta 4 से 5 करोड़ रुपए लेती है। टीवी का कोई शो है या एड, preity zinta कम से कम 2 करोड़ रुपए फीस लेती है। इनकी एंडोर्समेंट फीस भी लगभग 2 करोड़ रुपए तक होती है। इन्होंने बहुत सारे नामी एक्टर के साथ फिल्में की है। इनकी कई फिल्में ज़बरदस्त हिट गई है, कई तो ऐसी भी है जो ब्लॉकबस्टर गई है, जैसे कि दिल से, अरमान, द लास्ट ईयर, हर पल, फर्ज, Ishq in Paris, mission Kashmir, Jaaneman, the hero, Kya Kehna, Dil Chahta Hai, Salaam Namaste, soldier. preity zinta इस समय मुंबई में रहती है और बिजनेस की दुनिया में ज़्यादा सक्रिय हो गई है। अब वो टीवी एड और अपने बिजनेस पर ज़्यादा समय देती हैं। फिल्मों में अब उनका रुझान कम हो गया है। आईपीएल टीम को लेकर काफ़ी नाम और पैसा कमाया है preity zinta ने। पढ़ाई में बहुत अच्छी थी preity zinta। बताया जाता है कि जब प्रीति 13 साल की थी तभी उनके पापा की एक एक्सीडेंट से मृत्यु हो गई थी। हिंदी, हिंदी फिल्मों में आने से पहले preity zinta ने तेलुगु, इंग्लिश और पंजाबी फिल्मों में भी काम किया था। ये हिमाचल प्रदेश की ब्रांड एम्बेसडर भी है। बताया जाता है कि ये संडे को कभी काम नहीं करती हैं।
मशहूर एक्ट्रेस preity zinta और उनके पति जीन गुडइनफ ने हाल ही में अपने फैंस को गुड न्यूज़ देकर चौंका दिया है। preity zinta 46 वर्ष की उम्र में दो बच्चों की मां बन गई। बॉलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस preity zinta और उनके पति जीन गुडइनफ ने हाल ही में अपने फैंस को गुड न्यूज़ देकर चौंका दिया है। preity zinta 46 साल की उम्र में दो बच्चों की मां बन गई है। उन्होंने खुद एक खास पोस्ट के जरिए खुशखबरी फैंस के साथ शेयर की है। दिलचस्प बात यह भी है कि ये दोनों बच्चे जुड़वा हैं, जिनका नाम भी प्रीति ने अपने पोस्ट में बता दिया है। प्रीति ने जैसे ही खबर सोशल मीडिया पर शेयर की, वैसे ही चारों तरफ से उनको बधाइयाँ मिलने का सिलसिला शुरू हो गया। प्रीति ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर पति जीन के साथ तस्वीर शेयर करते हुए एक पोस्ट किया है। इस पोस्ट में उन्होंने जुड़वा बच्चों से जुड़ी गुड न्यूज़ दी है। जुड़वा बच्चों में एक लड़का और एक लड़की है, जिनका नाम प्रीति ने जय और जिया बताया है। कई मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि 46 साल की उम्र में preity zinta सरोगेसी की मदद से मां बनी है। हालांकि प्रीति ने अपने पोस्ट में इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी है। बॉलीवुड में preity zinta डिम्पल गर्ल के नाम से मशहूर है। वह अपनी एक्टिंग से लाखों दिलों पर राज करती है। प्रीति की गिनती उन सितारों में होती है जो निडर होकर अपनी बात रखती है। आज हम उनसे जुड़ा एक किस्सा आपको बताने जा रहे हैं, जिस पे आपको यकीन हो जाएगा कि प्रीति से ज़्यादा बेबाक इंडस्ट्री में कोई नहीं है। ये किस्सा फिल्म चोरी चोरी चुपके चुपके के समय का है। उस समय प्रीति ने अंडरवर्ल्ड डॉन के खिलाफ कोर्ट में गवाही दी थी। फिल्म में सलमान खान, रानी मुखर्जी जैसे सितारे थे और इनका निर्देशन अब्बास मस्तान ने किया था। ऑन पेपर फिल्म के निर्माता हीरा व्यापारी भारत शाह और नाजिम रिजवी थे, लेकिन असल में इसमें अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा शकील का पैसा लगा था। फिल्म इंडस्ट्री में बड़े-बड़े अभिनेता अंडरवर्ल्ड के खिलाफ अपनी जुबान तक नहीं खोलते, उस समय प्रीति ने कोर्ट में जाकर डॉन छोटा शकील के खिलाफ गवाही दी थी। दरअसल प्रीति को लगातार धमकी भरे फोन आ रहे थे, जिसकी वजह से वो कोर्ट पहुंच गई। अंडरवर्ल्ड से जुड़ा मामला होने की वजह से प्रीति का बयान वीडियोग्राफी के जरिए रिकॉर्ड किया गया। बयान के आधार पर भारत शाह को गिरफ्तार लिया गया था और प्रोड्यूसर इस बारे में बात करते एक्ट्रेस ने एक इंटरव्यू में कहा था कि मैं बहुत डरी हुई थी और परेशान भी थी। फिर मैं फिल्म के निर्माता नाजिब रिजवी से मिली। उन्होंने मुझे कहा सब ठीक हो जाएगा और मुझे अपना फ़ोन नंबर दिया और कहा कि अगर कोई भी समस्या हो तो उसे कॉल करूं। प्रीति की इस बेबाकी ने पूरी इंडस्ट्री को हिलाकर रख दिया। लोग, लोगों ने उनके इस कदम की जमकर सराहना की थी। preity zinta बॉलीवुड की सबसे सफल अभिनेत्रियों में शुमार की जाती हैं। उन्होंने कल हो ना हो, कभी अलविदा ना कहना, कोई मिल गया, सलाम नमस्ते, वीर ज़ारा समेत कई बेहतरीन फिल्मों में काम कर इंडस्ट्री में अपनी जगह बनाई।
हालाँकि पिछले कुछ सालों से वह फ़िल्म इंडस्ट्री से दूर है। प्रीति अब अमेरिका में सेटल हो चुकी है, जहाँ वह अपने पति जीन गुडइनफ के साथ रहती है। हाल ही में वह सरोगेसी ज़रिए दो जुड़वा बच्चों की माँ बनने के चलते सुर्खियों में आई थी। इकतीस जनवरी 1975 को उनका जन्म शिमला, हिमाचल प्रदेश में हुआ। उनके माता पिता का नाम दुर्गानंद जिंटा और नील प्रभा है। प्रीति के पिता इंडियन आर्मी में ऑफिसर थे। जब प्रीति तेरह साल की थी तब उनके पिता की एक कार एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। इस एक्सीडेंट में उनकी मां को गंभीर चोटें आई थी, जिसके कारण वह दो साल तक बिस्तर पर रही। काफ़ी इलाज के बाद उनकी स्थिति में सुधार हो सका। इस हादसे को प्रीति की लाइफ पर भी गहरा असर पड़ा। वह जल्द ही मैच्योर हो गई। प्रीति की स्कूलिंग शिमला के कॉन्वेंट ऑफ जीसस और मैरी स्कूल से हुई। उसके बाद सेंट बेडे कॉलेज शिमला से आगे की पढ़ाई की। प्रीति बॉलीवुड की सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी एक्ट्रेस में से एक हैं। उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन इंग्लिश ऑनर्स और पोस्ट ग्रेजुएशन क्रिमिनल साइकोलॉजी से की है। उन्नीस सौ छियानवे में दोस्त की बर्थडे पार्टी में प्रीति की मुलाकात एक डायरेक्टर से हुई, जिसने उन्हें चॉकलेट कमर्शियल में काम करने का ऑफर दिया। इसके बाद प्रीति ने कई विज्ञापनों में काम किया। उन्नीस सौ सत्तानवे में एक ऑडिशन के दौरान शेखर कपूर ने प्रीति को देखा और उन्हें एक्ट्रेस बनने की सलाह दी। शेखर कपूर प्रीति और ऋतिक रोशन को लेकर तारारम्पम बनाने वाले थे, लेकिन ये कैंसिल हो गई। इसके बाद प्रीति ने शाह की फ़िल्म क्या कहना में काम किया, लेकिन यह फ़िल्म दो साल तक अटकी रही। इस दौरान प्रीति दिल से और सोल्जर जैसी फ़िल्मों में नजर आई और उनका फिल्मी करियर चल निकला। 2016 की शुरुआती में एक्ट्रेस preity zinta ने अमेरिकन सिटीजन जीन गुडिनफ से शादी कर ली थी। उनतीस उनतीस फरवरी को जोड़ी ने लॉस एंजलिस में एक प्राइवेट सेरेमनी में सात फेरे लिए थे। लगभग छः महीनों बाद प्रीति और जीन की वेडिंग फोटो सामने आई थी। पंजाब किंग्स की मालकिन preity zinta ने बड़ा खुलासा करते हुए बताया कि 2009 आईपीएल के दौरान उन्होंने अपनी टीम के लिए 120 आलू के परांठे बनाए थे। इस बार आईपीएल का सोलहवां सीजन था। इस सीजन में कई कहानियाँ बनती हैं। अब तक आईपीएल 2023 काफ़ी रोमांचक रहा है। इस लीग में दुनिया भर के टॉप क्रिकेटर्स हिस्सा लेते हैं। आईपीएल 2023 के बीच पंजाब किंग्स मालकिन preity zinta ने एक बड़ा ही रोचक खुलासा किया है। उन्होंने बताया कि एक बार उन्हें अपनी टीम के खिलाड़ियों के लिए 120 परांठे बनाए थे। यह बात आईपीएल 2009 की जब पंजाब टीम्स की जब पंजाब किंग्स की टीम को किंग्स इलेवन पंजाब के नाम से जाना जाता था। साउथ अफ्रीका में पंजाब के खिलाड़ियों को अच्छे परांठे नहीं मिले थे। preity zinta ने स्टार स्पोर्ट्स पर बात करते हुए इस बात का खुलासा किया। शो पर preity zinta से पूछा गया, किसने सोचा था preity zinta अपनी टीम के लिए आलू परांठे बनाएगी? मुझे लगता है कि इसके बाद उन्होंने आलू के परांठे खाने छोड़ दिए होंगे। पंजाब किंग्स का मालकिन preity zinta ने इस बात पर जवाब देते हुए कहा, पहली बार मुझे एहसास हुआ कि ये खिलाड़ी कितना खाते हैं। हम साउथ अफ्रीका में थे, हमें अच्छे परांठे नहीं मिले थे। तब मैंने बावर्ची से कहा, मैं तुम्हें सभी परांठे बनाना सिखाऊँगी। इसके देखते हुए खिलाड़ियों ने मुझसे कहा कि मैं उनके लिए परांठे बना दूँ। उन्होंने आगे कहा, मैंने खिलाड़ियों से कहा कि मैं उनके लिए परांठे तभी बनाऊँगी जब वो अगला मैच जीतेंगे। उन्होंने अगला मैच जीत लिया। इसके बाद मैंने 120 आलू के परांठे बनाए थे। इसके बाद मैंने आलू के परांठे बनाना बंद कर दिए। इस दौरान हरभजन सिंह और इरफान पठान भी मौजूद थे। हरभजन सिंह ने सब सुनने के बाद मजाकिया अंदाज में कहा, इरफान अकेले 20 खाता है। बता दें कि पंजाब किंग्स अब तक इस सीजन कुल आठ मैच मैच खेल चुकी है, जिस जिसमें उन्होंने चार में जीत दर्ज की है और चार मैच गंवाए हैं। टीम इन चार जीत और आठ पॉइंट्स में जीरो पॉइंट पाँच सौ दस नेट रन टेज के साथ पॉइंट्स टेबल में छठे नंबर पर मौजूद है। एक समय ऐसा था जब preity zinta अपनी लव लाइफ को लेकर खूब चर्चा में रहती थी। अभिषेक बच्चन और preity zinta की चमचमाती केमिस्ट्री न केवल सेट पर बल्कि सेट के बाहर भी सुर्खियों में थी। कभी अलविदा ना कहना और झूम बराबर झूम जैसी फिल्मों में उनकी दोस्ती कई लोगों ने देखी। हालाँकि रिश्ते के बारे में पूछे जाने पर अभिषेक और preity zinta ने दोनों ने हमेशा कहा कि वे इंडस्ट्री में सबसे अच्छे दोस्त हैं। युवराज सिंह और preity zinta की दोस्ती आईपीएल के दौरान हुई थी। युवराज सिंह की केएक्सआईपी टीम के स्टार बल्लेबाज थे। हालाँकि दोनों के अफेयर्स की खबरें सामने आई थी। हालाँकि दोनों ने हमेशा इस तरह के किसी भी लिंक अप की खबरों का खंडन किया। एक्टर और प्रोड्यूसर शेखर कपूर और preity zinta का नाम भी जुड़ चुका है। दोनों के अफेयर्स की खबरों ने फैंस को हैरान कर दिया। इतना ही नहीं ही नहीं शेखर की पत्नी ने प्रीति पर उनके घर को तोड़ने का भी आरोप लगाया था। हालाँकि प्रीति ने इन आरोपों को झूठा बताया है। एक्ट्रेस preity zinta ने कई हिट फिल्मों में काम किया है। प्रीति के साथ बॉबी देओल की जोड़ी को काफ़ी पसंद किया गया था। दोनों ने फिल्म सोल्जर के साथ काम किया था। प्रीति ने फिल्म से जुड़ा एक किस्सा साझा किया है। preity zinta ने शाहरुख खान की फिल्म दिल से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की थी। इसके बाद उन्हें बॉबी देओल के साथ फिल्म सोल्जर में देखा गया था। बॉबी देओल और preity zinta की जोड़ी को फैंस ने काफ़ी पसंद किया था। प्रीति ने फिल्म की शूटिंग के दौरान एक इंटरव्यू में एक किस्सा सुनाया था। प्रीति ने बताया था कि फिल्म के डायरेक्टर अब्बास बर्मावाला और मस्तान बर्मावाला उन्हें देखते ही कुर्सी से खड़े हो जाते थे। प्रीति ने बताया था, अब्बास मस्तान बेहद अच्छे डायरेक्टर हैं। उन्होंने पूरी फिल्म की शूटिंग के दौरान कभी भी मुझे एहसास नहीं होने दिया कि मैं न्यू कमर हूँ। मैं जैसे ही फिल्म के सेट पर पहुँचती थी तो वो मुझे देखते ही कुर्सी छोड़ देते थे। एक बार तो मैंने मना भी किया कि ऐसा मत करिए तो उन्होंने कहा कि आप हमारी हीरोइन हो, हम आपके सामने कैसे बैठ सकते हैं। अब्बास और मस्तान का काम करने का अंदाज ही यही है।
preity zinta ने बताया कि बॉबी देओल के साथ मैं कोई सीन मिस नहीं कर सकती थी, क्योंकि इस दौरान मुझे दो नहीं बल्कि चार आँखें देख रही होती थी, क्योंकि दोनों सेट पर मौजूद रहते थे। लेकिन मैंने उनके साथ काम करके बहुत कुछ सीखा है। वो खुद एक छोटे से कमरे में रह सकते हैं, लेकिन कभी भी फिल्म के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। मेरे लिए उनके साथ काम करना बहुत बड़ी बात है। बॉबी देओल और preity zinta star film Soldier 12 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को रिलीज हुई थी। फिल्म को अब्बास मस्तान ने डायरेक्ट किया था। फिल्म ने 45 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। बेस्ट एक्शन के लिए फिल्म को फिल्म फेयर अवार्ड से भी नवाजा गया था। इस फिल्म के बाद प्रीति ने कल हो ना हो वीर जा कल हो ना हो, वीर ज़ारा, कभी अलविदा ना कहना में भी काम किया है। preity zinta के साथ शाहरुख खान की जोड़ी को भी काफ़ी पसंद किया जाता है। preity zinta ने एक इंटरव्यू में कहा है, उन्होंने हाल ही में अंग्रेजी वेबसाइट स्पॉट बॉय को इंटरव्यू दिया को दिया है। इस दौरान उन्होंने अपनी निजी ज़िंदगी के अलावा फिल्मी करियर को लेकर भी लंबी बातचीत की है। preity zinta ने लंबे समय से फिल्म इंडस्ट्री से दूर चली गई हैं। फिल्म इंडस्ट्री से गायब होने को लेकर preity zinta ने कहा, मैं एक ऐसी इंसान बिल्कुल नहीं हूँ जो खड़ी हूँ और आज किसी भी चीज़ के लिए शिकायत करने लगे। मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं है। अगर मैं एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से दूर हूँ तो इसकी केवल एक वजह है कि मैं खुद को बेचने के लिए नहीं हूँ। आप मुझे खबरों में आने के लिए फिल्मी दुनिया में कोई जगह खरीदते नहीं देखेंगे। मैं जो काम करती हूँ उसके लिए सराहना पाना चाहती हूँ। preity zinta के इस बयान की काफ़ी चर्चा हो रही है। उन्होंने अभी भले ही बड़े पर्दे से दूरी बना रखी हो, लेकिन उनकी गिनती बॉलीवुड की शानदार हिट अभिनेत्रियों में होती है। उन्होंने बॉलीवुड के कई बड़े-बड़े कलाकारों के साथ काम किया है और इंडस्ट्री में अपनी खास जगह बनाई है। फिल्मों से दूर preity zinta अब सोशल मीडिया पर काफ़ी सक्रिय रहती हैं। वे अपने फैंस के लिए खास तस्वीरें और वीडियो साझा करती रहती हैं। हाल ही में preity zinta ने अपनी डेब्यू फिल्म दिल से जुड़ी यादों को याद किया था। उन्होंने अपने आधिकारिक इंस्टाग्राम अकाउंट पर इस फिल्म से जुड़ी अपनी एक तस्वीर साझा की थी। इस करते हुए preity zinta ने फिल्म दिल से जुड़ी एक याद को भी याद किया है। उन्होंने तस्वीर के पोस्ट में लिखा, हाथी भी सोच रहे होंगे कि मैं क्या कर रही हूँ। मैं एक अच्छी बच्ची की तरह सब कुछ फराह खान के कहने पर कर रही थी। ये दिल से की शूटिंग की मेरी पसंदीदा तस्वीरों में एक है। आखिरी बार preity zinta film Bhaiyyaji superhit में नजर आई थी। उनकी ये फिल्म साल 2018 में सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। फिल्म भैया जी सुपरहिट में preity zinta के साथ अभिनेता सनी देओल और अभिनेत्री अमीषा पटेल मुख्य भूमिका में थे। हालांकि ये फिल्म दर्शकों के दिलों को जीतने में कामयाब नहीं हो पाई।